नमस्कार दोस्तों, ज्योतिष सूत्र सीरीज को आगे बढ़ाते हुए आज मैं एक सूत्र देने वाला हूँ कि किसी भी नेटिव की शादीशुदा ज़िंदगी में उसको शादीशुदा ज़िंदगी का सुख किस हाउस से और किस तरीके से मिलेगा। तो इसके लिए हम शादीशुदा ज़िंदगी या married life के सुख को देखने के लिए हम देखेंगे कि उसके डी नाइन चार्ट के अंदर फोर्थ लॉर्ड किस हाउस में जाकर बैठ गया है। डी नाइन चार्ट का फोर्थ लॉर्ड जिस भी हाउस में जाकर बैठता है, वो नेटिव उस हाउस से सुख ढूंढता है या उस हाउस से उसे सुख मिलेगा। अब मैं इस चार्ट को देखता हूँ, इसमें फोर्थ हाउस लॉर्ड आपका लग्न में जाकर बैठ गया है, तो लग्न का मतलब हुआ उसको अपने आप से ही सुख प्राप्त होगा, अपने आप से ही वो happiness क्रिएट करेगा। एक एग्जांपल लेता हूँ, by the way fourth lord आपका, यहाँ पे मैं दूसरा चार्ट नहीं लगा रहा हूँ, इसी में मॉडिफिकेशन करके आपको बता रहा हूँ कि जुपिटर यहाँ की जगह यदि वो आपका एट्थ हाउस में जाकर बैठ गया, ऐसा नेटिव married life में जो सुख प्राप्त करेगा वो सीक्रेट होगा। हम ऐसा कह सकते हैं कि ऐसे नेटिव के सीक्रेट अफेयर्स हो सकते हैं और वो सीक्रेट अफेयर्स के थ्रू married life में सुख ढूंढेगा। जो भी ये सूत्र है, कोई भी एस्ट्रोलॉजी कभी भी 100 परसेंट केसेस में एप्लीकेबल नहीं होती, तो इमीडिएटली हम किसी कंक्लूजन पर नहीं पहुंचेंगे, मगर इन जनरल जो भी मैं सूत्र बता रहा हूं वो मैक्सिमम केसेस में एप्लीकेबल होगा। धन्यवाद।